हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है और आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एक्सरसाइज 8.1 जो कि एनसीईआरटी का है, जो कि क्लास टेंथ का है, ठीक है। तो ये trigonometry का एक चैप्टर है। इससे पहले मैंने trigonometry का फॉर्मूला बताया था और ट्रिक बताया था कि इस फॉर्मूले को कैसे आप याद रख सकते हैं, मतलब वहाँ पे आपको रटने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप उस ट्रिक के हेल्प से आप फॉर्मूले को आसानी से याद रख सकते हैं। तो अभी जितना 8.1 में यूज़ होने वाला था वो सब मैंने उस वीडियो में बता दिया हुआ है फार्मूला, ठीक है। उसी फार्मूला का यूज़ करके यहाँ पे मैं क्वेश्चन को सॉल्व करवाऊंगा। फिर जो 8.2 स्टार्ट होगा न्यू न्यू चैप्टर इसका, तो मैं फिर इसके लिए एक नया फार्मूला पहले आपको बता दूंगा। पहले मैं आपको फार्मूला बताऊंगा, फिर मैं आपको चैप्टर करवाऊंगा, जिससे आपको बहुत आसानी होगा कुछ चैप्टर को समझने में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपका बोल रहा है 8.1 का कि in triangle A B C right angle at B, ठीक है। देखिए अगर ये नहीं भी लिखा रहता कि राइट एंगल है बी पे, मतलब बी जो होगा वो आपका राइट एंगल होगा, ठीक है, वहाँ पे आपका 90 डिग्री का कोण बनेगा, 90 डिग्री का। अगर ये नहीं भी लिखा रहता, मान के चलिए ये लाइन, तो हम लोग कैसे समझते कि ए बी सी में से किस पे 90 डिग्री का कोण बनेगा। तो देखिए जो भी बीच में होगा ना उस पे बनेगा, यानी ए बी सी ए बी सी लिखा हुआ है तो बीच में यहाँ पे कौन है, बी है, यानी बी पे ही राइट एंगल ट्रायंगल बनेगा, ठीक है। ये समझ में आया आपको। अगर आपको कभी ये नहीं भी लिखा मिले तो आप लोग समझ जाएंगे कि जो बीच में होगा वही आपका राइट एंगल ट्रायंगल होगा, सॉरी राइट एंगल होगा वहाँ पे, ठीक है, वहाँ पे 90 डिग्री का कोण बनेगा। तो इस टाइप का क्वेश्चन आप बनाने से पहले कम से कम फिगर जरूर बनाया करिए स्टार्टिंग में। उसके बाद जब आप फिगर में माहिर हो जाएं, जब इस चैप्टर में माहिर हो जाएं, तब आप फिगर नहीं भी बनाएंगे तभी भी चलेगा, लेकिन स्टार्टिंग में आप फिगर जरूर बनाएं, जिससे आपको बहुत आसानी होगा चैप्टर को सॉल्व करने में। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आपको दिया हुआ है ए बी सी, तो पहले बना लेते हैं ए बी सी। पहले तो एक ट्रायंगल बनाना पड़ेगा आपको, राइट एंगल ट्रायंगल। आपको पता ही होगा ये जो ट्रिग्नो है, trigonometry, वो हमेशा सब राइट एंगल ट्रायंगल के लिए ही है और दूसरे ट्रायंगल के लिए ये नहीं है, ठीक है। तो मान लेते हैं ए बी पे राइट एंगल है, तो यहाँ पे आपको बी लेना पड़ेगा, ये 90 डिग्री होता है, सबको पता है ए बी सी। अब देखिए वैल्यू क्या क्या आपको दिया हुआ है। ए बी का वैल्यू दिया है 24 सेंटीमीटर, ए बी है आपका, ये आपका 24 सेंटीमीटर है, और फिर आपका B C seven centimetre, B C seven centimetre है। आपको एच नहीं दिया है, आपको एच तो निकालना ही पड़ेगा, यानी आपका हाइपोटेनियस आपको निकालना होगा, यानी ए सी आपको निकालना होगा। और आपको फाइंड करने के लिए क्या बोला है, बोला determine sine A cos A, फिर अगला है साइन सी और कॉस सी। तो चलिए एक एक करके निकालते हैं। पहले हम लोग तो पहले तो देखिए साइन का फॉर्मूला लगाने के लिए पी बाई एच होता है, तो आपको एच का जरूरत पड़ेगा, यानी हाइपोटेनियस का। तो हाइपोटेनियस आपको पहले फाइंड करना होगा। तो अब देखिए पहले क्वेश्चन को हम लोग पहले क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अगर हम लोग चलते हैं तो इसमें एंगल ए का बात किया जा रहा है, है ना।
एंगल ए का बात किया जा रहा है। तो ये एच तो आपका ये फिक्स है, एच मैंने बताया था आपको कि एच, एच आपका फिक्स होता है। अब फंडा आता है तो पी और बी में कि पी कौन सा होगा, बी कौन सा होगा। तो बहुत बच्चे आंख मूंद के इसको बी मान लेते हैं, ये जो है इसको बी मान लेते हैं क्योंकि ये बेस जैसा भी लग रहा है तो समझते हैं कि ये बेस है। लेकिन अब ये बचकानी हरकत हम लोगों को नहीं करने वाले, करने वाले हैं, ठीक है। अब हम लोग को एंगल के अकॉर्डिंग हम लोग देखेंगे। जैसे यहाँ पे बात किया जा रहा है एंगल ए का, यानी यहाँ पे एंगल होगा, ठीक है। इस एंगल के सामने जो भी होगा वो आपका हमेशा पी होगा, ठीक है। तो ये आपका क्या हो गया, पी। तो जो बच गया वो क्या हो गया आपका, बी। आया समझ में? तो अगर आप इसको पी लेके बनाते, सॉरी इसको आप बी लेके बनाते पी को, तो आंसर तो एब्सोल्युटली रॉन्ग ही आता, ठीक है। समझ में आया? जो एंगल होगा उसके सामने जो भी होगा वो पी होगा, ये मैंने पिछले वीडियो में अच्छे से बता रखा है। चलिए पहले एच फाइंड कर लेते हैं। तो एच निकालता हूँ मैं पहले। तो एच स्क्वायर आपको पता ही होगा, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर जो आधार स्क्वायर, ठीक है। तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर आपका बराबर होगा P square plus B square के। तो H square is equal to P का स्क्वायर यानी सेवन, यानी फोर्टी नाइन हो जाएगा, सेवन का स्क्वायर। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर निकालना, स्क्वायर निकालने का एक ट्रिक भी होता है, मैंने आप लोगों मैं आप लोगों को बता दूंगा। देखिए क्या करते हैं, पहले यहाँ पे फोर हो जाएगा, ठीक है, ये इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा सोलह, ठीक है। अब इसको दो से मल्टीप्लाई कर दे, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह। अब इसमें आप सोलह जोड़ दीजिए, बस हो गया छः सात पाँच, यानी पाँच सौ छिहत्तर होगा इसका। मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा एक वीडियो बना के, टेंशन नहीं लेना है आपको, ठीक है। तो देखिए आप इसको ऐड करना होगा आप लोगों को, तो ऐड करने पे हो जाएगा नौ एक दस पाँच पंद्रह का पाँच, हाथ में एक, सात चार ग्यारह, बारह का दो, हाथ में एक, एक छः। अब एच बराबर हो जाएगा, ये रूट उधर चल जाएगा, ये हो गया आपका छः सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस आपका पच्चीस का स्क्वायर है, ठीक है। पच्चीस गुने पच्चीस करेंगे तब आपका छः सौ पच्चीस आएगा, तो पच्चीस आपका वैल्यू निकल गया, तो एच आपका पच्चीस सेंटीमीटर है। तो देखिए अब आपको बोल रहा है क्वेश्चन कि साइन ए निकालना है, तो साइन ए, साइन ए, आप साइन ए का फॉर्मूला अगर आपको नहीं पता है तो मैंने आपको ट्रिक बताया हुआ है, अगर आपका ये फॉर्मूला भूल जाते हैं तो आप कैसे याद करेंगे, मैंने आपको बताया था पंडित भोले प्रसाद हर हर बोले, ठीक है। पहला वाला आपका साइन का होता है, दूसरा वाला कॉस का, तीसरा वाला टेन का, और इसका उल्टा कर देंगे तो इसका उल्टा बन जाएगा, यानी साइन का उल्टा कॉसेक होता है कॉसेक का बन जाएगा, और कॉस का उल्टा सेक होता है तो सेक, सेक का बन जाएगा, टेन का उल्टा कॉट होता है तो कॉट का फॉर्मूला बना लेंगे। तो साइन पहला वाला लूंगा यानी पी बाई एच होगा इसका फॉर्मूला, तो पी बाई एच। अब देखिए पी का वैल्यू कितना आपको दिया हुआ है सेवन, और एच हम लोगों ने निकाल लिया है ट्वेंटी फाइव, तो यही आपका आंसर हो गया, बस आपको इतना ही करना था। आया समझ में? अब देखिए आप क्या बोला है, कॉस ए निकालना है, कॉस ए भी आपको निकालना है, तो कॉस ए हो जाएगा बी बाई एच, B by H, B आपका है 24 और एच तो आपका 25 है ही, तो यही हो गया आपका आंसर। आया समझ में कैसे निकाला मैंने। अब चलिए अगला निकालते हैं, यानी ये साइन सी और कॉस सी निकालते हैं। तो देखिए अब एंगल चेंज हो जाएगा, तो आप क्या करें, जब एंगल चेंज हो जाए तो आप फिगर भी दूसरा बना लें, ठीक है, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। चलिए, नहीं तो आप गलत कर लेंगे, अगर आप एक ही फिगर में बनाएंगे तो आप गलत कर लेंगे स्टार्टिंग में। तो ये हो गया आपका ए, ये हो गया बी, ये हो गया आपका सी, यहाँ पे राइट एंगल है। अब एंगल सी का बात किया जा रहा है तो इसके सामने जो होगा वो आपका पी होगा, इस पर ये आपका पी बनेगा और ये आपका बी होगा। एच तो हमेशा फिक्स ही होता है, इसका वैल्यू हमेशा 25, मैंने अभी निकाला इसलिए 25 ही होगा इस वाले केस में। और बी सी आपको कितना दिया हुआ था, 7 सेंटीमीटर, तो ये आपका 7 सेंटीमीटर है, यहाँ पे क्वेश्चन में दिया हुआ है बी सी 7 सेंटीमीटर और ए बी आपको 24 है, तो ए बी आपका कितना है 24 सेंटीमीटर। आप, आप साइन, आप साइन सी आपको निकालना है तो साइन का होता है पी बाई एच। अब देखिए पी आपका इस, इस बार क्या आपका पी, तो ये है ए बी है, तो ए बी आपका कितना है 24 है और ये आपका एच कितना है 25, तो ये हो गया आपका आंसर। समझ में आया, ऐसे करेंगे। अब देखिए कॉस सी बोल रहा है तो कॉस सी निकालते हैं तो बी बाई एच हो जाएगा, तो बी आपका इसमें कितना है इस बार 7 है, तो 7 अपॉन आप देखिए एच कितना आपका 25, तो 25 हो जाएगा। यही हो गया आपका आंसर। तो ये बच्चे गलती कहाँ पे करते हैं, एंगल चेंज करने में। हमेशा बी इसी को मान लेते हैं, लेकिन इस वाले केस में तो बी ये नहीं था, पी था ये, तो यहीं पे आप गलती करते हैं। अगर आपको अभी भी कुछ डाउट आ रहा है इस चैप्टर में तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, और या फिर मैं मेरा पिछला वीडियो आप देख सकते हैं। अगर फिर भी आपको कोई डाउट आता है तो आप नीचे कमेंट करिए, मैं आपको और एक्सप्लेन करके समझाऊंगा, ठीक है। तो देखिए अब बढ़ते हैं question number 2। Question number 2 आपका कह रहा है कि in figure 8.13 find ten P minus cot R, ठीक है। आपको यहाँ पे ही फिगर दिया हुआ है, ठीक है, बुक में आपको ये फिगर दिया हुआ है, आपको निकालना है टेन पी यानी ये वाला एंगल, ठीक है, उसके बाद कॉट आर यानी ये वाला एंगल। एक बार ये वाला एंगल लेना है आपको, एक बार ये वाला एंगल लेना है, ठीक है। तो यहीं पे बच्चे गलती करते हैं एंगल चेंज करने में, आपको यहाँ पे कोई भी गलती नहीं करना है। तो ठीक है, पहले टेन पी निकालते हैं, ठीक है। तो पहले मैं ये फिगर एक बार और बना लेता हूँ, मैंने आपको जैसा बोला है कि फिगर आप बनाने में हिचकिचाइए नहीं स्टार्टिंग में, ठीक है। तो फिगर बना लेते हैं सेम टू सेम, क्योंकि यहाँ पे दो फिगर बनेगा क्योंकि दो एंगल का बात हो रहा है। तो पहला है आपका P है, क्या क्या दिया हुआ है, P Q R, P Q R है, ये आपका राइट एंगल यहाँ पे है। देखिए यहाँ पे एक वैल्यू आपका गोल है, है ना, एक वैल्यू यहाँ का नहीं दिया हुआ है आपको, तो ये भी आपको निकालना होगा, तभी आप टेन पी और कॉट आर निकाल पाएंगे, ठीक है। तो देखिए ये आपको दिया हुआ है। अब देखिए पहले हम, हम लोग टेन पी निकालते हैं, ठीक है। तो टेन पी निकालने के लिए ये वाला एंगल लेना होगा, तो ये एंगल के सामने में जो होगा वो क्या होगा आपका, तो ये आपका पी होगा यानी परपेंडिकुलर, है ना, परपेंडिकुलर होगा ये, ये आपका परपेंडिकुलर, हाइपोटेनियस तो फिक्स ही होता है, और ये आपका बेस हो गया ये वाला। तो देखिए परपेंडिकुलर हम लोगों को निकालना होगा, तो कैसे निकालेंगे, तो परपेंडिकुलर निकालने का फॉर्मूला होता है हाइपोटेनियस में से आप बेस को घटा देंगे स्क्वायर करके, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे आप 13 का स्क्वायर करेंगे तो 169 होगा, और फिर इसका स्क्वायर करेंगे तो 144 होगा, ये मुझे याद है, ठीक है, आप करके देख सकते हैं। एक स्टेप यहाँ पे मैं लिख ही देता हूँ, आपको कन्फ्यूजन ना हो। 13 स्क्वायर माइनस 12 का स्क्वायर, ठीक है, समझ में आया, ये स्क्वायर है। अब देखिए इसको घटाना है, तो इसको अगर आप घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा, ये 2 हो जाएगा, 25 आएगा, यानी इसका रूट निकालेंगे तो 5 हो जाएगा, यानी ये जो है वो आपका हो जाएगा 5 सेंटीमीटर, क्यू आर आपका 5 सेंटीमीटर हो जाएगा। समझ में आया। आप देखिए टेन पी निकालता हूँ, जल्दी से टेन पी निकाल लेता हूँ। टेन का फॉर्मूला होता है आपका पी बाई बी, मैंने इसका शॉर्टकट फॉर्मूला आपको बताया हुआ है, आप वीडियो जाके देख सकते हैं। पी बाई बी, तो यहाँ पे पी आपका क्या है, पी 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 आपका क्या है, पी है आपका यहाँ पे 5 और बी, बी आपका 12। अब यहाँ से टेन पी निकल गया। आपको करना क्या है, टेन पी में से कॉट आर घटाना है, ठीक है। तो आप कॉट आर का पहले आपको वैल्यू निकालना पड़ेगा, टेन पी का वैल्यू आपका आ गया है, अब बस कॉट आर का निकाल के दोनों को घटा देना है। तो चलिए कॉट आर भी निकालते हैं। उससे पहले एक और फिगर आपको बनाना पड़ेगा क्योंकि एंगल चेंज किया गया है। अगर पी ही एंगल होता तो हम लोग आसानी से निकाल लेते। तो ये हो जाता पी, ये हो गया क्यू, ये हो गया आपका आर, ये आपका राइट एंगल यहाँ पे है, ये आपका 13 सेंटीमीटर है और ये आपका 12 सेंटीमीटर है, क्यू आर आपका 5 सेंटीमीटर है, ये आपका एच तो फिक्स ही होगा। अब देखिए एंगल के अकॉर्डिंग हम लोग पी और बी डिसाइड करेंगे, तो एंगल आर का बात किया जा रहा है तो इसके सामने जो भी होगा वो पी होगा, यानी इस बार ये पी बनेगा और ये आपका बी बनेगा, ठीक है, समझ में आया। और कॉट, कॉट आपका टेन का उल्टा होता है तो इसका फॉर्मूला भी उल्टा हो जाएगा, यानी बी अपॉन पी हो जाएगा। तो बी कितना आपका 5, ठीक है, और पी आपका कितना है 12, मतलब सेम ही आएगा आपका वैल्यू। तो आप घटाएंगे तो जीरो ही आ जाएगा। मैं घटा दूं कि आप लोग कर लेंगे, आई होप आप लोग कर लेंगे। आप लोगों को बस कुछ नहीं करना है, जैसा क्वेश्चन में बोला गया ten P minus cot R, बस आप ये वैल्यू डाल दीजिए यहाँ पे ऐसे five by twelve upon five by twelve, ठीक है, ये आपका जीरो हो गया, यही आपका आंसर हो गया। तो देखिए कितना सिंपल था, बस एंगल चेंज करना आना चाहिए कि कब पी होगा कब बी होगा। एच तो देखिए हमेशा फिक्स ही होगा, आपको पी और बी आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि कौन सा पी होगा कौन सा बी होगा, वो आपको एंगल से पता चलेगा कि कौन सा एंगल लिया जा रहा है क्वेश्चन में।
आगे देखते हैं, आपको यहाँ पे दिया हुआ है if sine A is equal to three by four calculate cos A and tan A. ये तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। इसके लिए भी चाहे तो आप फिगर बना सकते हैं या फिर नहीं भी बना सकते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्या करते हैं हम लोग। तो पहले देखिए जो वैल्यू आपको दिया हुआ है वो आप लिख लें, सबसे पहले तो यही आपको करना है। तो साइन ए का वैल्यू आप यहाँ पे लिख लेंगे, साइन ए आपको दिया हुआ है three by four. Sine A का फॉर्मूला होता है पी बाई एच, यानी पी का वैल्यू थ्री और एच का वैल्यू फोर। तो पी का वैल्यू कितना आ गया आपको थ्री, एच का वैल्यू आपको कितना आ गया फोर। तो आपको निकालना क्या है बी, है ना। तो बी निकालने के लिए मैं क्या करूँगा, एच स्क्वायर में से पी स्क्वायर कर दूंगा, यानी फोर का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर घटा दूंगा। ये आपका रूट, यहाँ पे भी अभी स्क्वायर रहने दीजिए, ये हो जाएगा सोलह, ये हो जाएगा नौ, ठीक है। तो इसमें से आप इसको घटा लेंगे तो कितना हो जाएगा नौ एक दस यानी सात, और बी इज इक्वल टू हो जाएगा रूट सेवन। तो यहाँ पे आपका रूट सेवन, ये सॉरी आंसर नहीं होगा, ये रूट सेवन आपका बी का वैल्यू है, ठीक है। तो बी इज इक्वल टू हो जाएगा रूट सेवन। अब आपको क्वेश्चन में क्या बोला जा रहा है, कॉस ए निकालना है और टेन ए। तो देखिए एंगल आपका सब में सेम है, यहाँ पे ए एंगल का बात किया जा रहा है, यहाँ पे भी ए एंगल का और यहाँ पे भी ए एंगल का। तो यहाँ पे आपको फिगर नहीं भी बनाएंगे, आप डायरेक्ट डायरेक्ट कर सकते हैं। तो आपको बोला जा रहा है कॉस ए और टेन ए कैलकुलेट करना है, तो cos A is equal to B by H होता है। बी का वैल्यू हम लोगों ने कितना निकाला है रूट सेवन, एच आपको दिया हुआ है फोर, तो यही हो गया आपका आंसर। अब क्या बोला, टेन ए भी निकालना है, तो टेन ए, टेन ए होता है आपका पी बाई बी। ये सब मैंने आपको बता रखा शॉर्टकट ट्रिक, आप पहले वो वीडियो देख ले उसके बाद इस वीडियो पे आए। अब देखिए पी का वैल्यू आपको कितना दिया है थ्री, और बी का वैल्यू आपने निकाल ही लिया है तो रूट सेवन, बस यही हो गया आपका आंसर। देखिए कितना सिंपल था, एंगल सेम था इसलिए मैंने फिगर नहीं बनाया, अगर एंगल डिफरेंट होता तो मैं फिगर बनाता, नहीं तो ज़्यादा चांस होता है गलती हो जाने का, क्योंकि आप नए हैं अभी इस चैप्टर में, इसीलिए तो आप फिगर बनाने का कोशिश करेंगे जब दो एंगल दिया होगा। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, फोर नंबर क्वेश्चन आपका बोल रहा है given fifteen cot A is equal to eight, find sine A and sec A. ठीक है, आपको एक वैल्यू दिया हुआ है, इसके हेल्प से आपको साइन ए और कॉस ए निकाल, सेक ए निकालना है। तो देखिए फिर से एंगल सेम है आपका, तो इसमें फिगर नहीं भी बनाएंगे तो आप आसानी से इसको सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए अब आपको क्या करना है, फिफ्टीन कॉट ए आपको दिया हुआ है, ठीक है, आपको क्या दिया है fifteen cot A is equal to कितना है, 8, ठीक है। तो पहले आप कॉट ए का वैल्यू निकाल लें, ठीक है। तो कॉट ए देखिए यहाँ पे आपका 15 मल्टीप्लाई में है तो उस साइड जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो यहाँ पे डिवाइड में मैंने कर दिया। और कॉट किसका उल्टा होता है, टेन का, तो टेन का फॉर्मूला होता है पी बाई बी, तो इसका उल्टा हो जाएगा यानी बी बाई पी, तो बी का वैल्यू कितना हो जाएगा 8 और पी का वैल्यू कितना हो जाएगा आपका 15। आया समझ में? तो आपको निकालना क्या है, साइन ए और सी के निकालना है, ठीक है। तो आपको एच भी चाहिए होगा, पी तो आपका आ गया 8 और बी भी आपका आ गया, बी आपका 15। अब आपको एच निकालना है, तो H square is equal to क्या हो जाएगा, P square plus B square. तो H square is equal to P का स्क्वायर यानी पंद्रह का स्क्वायर आपका होता है 225 और 8 का स्क्वायर होता है 64। तो ये हो गया आपका स्क्वायर। अब दोनों को जोड़ देते हैं तो ये हो गया कितना, नौ, ये हो गया आपका 8, ये हो गया 2, ठीक है। अब h is equal to हो जाएगा रूट अंडर 289, ये आपका 17 का स्क्वायर है, ठीक है, मुझे याद है ये 17 का स्क्वायर है। अगर आपको स्क्वायर रूट नहीं निकालना आता है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको ट्रिक भी दे दूंगा कि कैसे पता करेंगे कि ये 17 का स्क्वायर है कि किसका है, किसका रूट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एच भी निकल गया है कितना, 17। अब आपको निकालना क्या है, अब क्वेश्चन यहाँ पे खत्म हो गया, आपको बस निकालना है साइन ए और सेक ए। तो साइन ए का फॉर्मूला मैंने आपको बता रखा है, पी बाई एच होता है, तो sine A P by H, P का वैल्यू आपको यहाँ पे 15 है और एच का 17 है, हो गया। अब आपको सेक निकालना, सेक ए, सेक किसका उल्टा होता है, कॉस का। कॉस का फॉर्मूला क्या होता है, पी बाई एच, तो इसका क्या हो जाएगा, H by, sorry P by H नहीं बी बाई एच होता है, ठीक है, बी बाई एच। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एच बाई बी, यानी एच आपका दिया हुआ है 17 और बी आपको कितना दिया हुआ है 8, बस यही हो गया आपका आंसर, ठीक है, ये आपका आंसर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं। Question number 5, question number 5 आपको बोल रहा है कि given sec theta is equal to thirteen by twelve, calculate all other trigonometry ratios, ठीक है। आपको यहाँ पे एक वैल्यू आपको दिया हुआ है, उसके हेल्प से आपको जितना भी trigonometry रेशियो है कितना है, टोटल 6 है। यहाँ पे एक आपको दे दिया है तो कितना निकालना आपको, 5, ठीक है। तो चलिए निकालते हैं, ये तो और सिंपल है। आपको एंगल यहाँ पे थीटा दिया हुआ है, ठीक है, तो सब में आपको थीटा ही लेके चलना है, जैसे sine theta, cos theta, tan theta ऐसे करके, ठीक है। तो पहले आपको सेक थीटा से आपको वैल्यू निकाल लेना है। तो सेक थीटा, सेक थीटा का आपको दिया वैल्यू कितना, थर्टीन बाई ट्वेल्व, ठीक है। सेक किसका उल्टा होता है, कॉस का, और कॉस का फॉर्मूला होता है बी बाई एच, यानी एच बाई बी इसका होगा। तो एच क्या हो जाएगा 13 और बी कितना हो जाएगा 12, ठीक है। तो यहाँ से आपको एच का वैल्यू कितना आया 13 और बी का वैल्यू आया आपको यहाँ पे ट्वेल्व। तो आपको निकालना क्या है, पी। यहाँ पे आपको पी नहीं दिया है, तो पी निकालने के लिए क्या करेंगे, P square is equal to H square minus B square. तो एच हो जाएगा आपका थर्टीन का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व का square, P square is equal to ये इसका हो जाता है वन सिक्स नाइन, इसका हो जाता है वन फोर फोर, ठीक है। अब आप इसको घटाएंगे तो आपको आंसर कितना आएगा, तो आपको आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो पी आपका हो जाएगा फाइव, तो पी आपका यहाँ पे निकल गया फाइव। तो आपको निकालना क्या है, सब पांच पांच वैल्यू आपको यहाँ पे निकालना है, यानी आपको निकालना है यहाँ पे साइन थीटा क्या होता है, पी बाई एच, निकालते चलते हैं। पी बाई एच, पी का वैल्यू कितना है आपका फाइव, तो फाइव बाई थर्टीन निकल गया। अब निकालते हैं कॉस थीटा। कॉस थीटा आप यहाँ से भी निकाल सकते हैं, क्योंकि कॉस का उल्टा क्या होता है सेक, और सेक का उल्टा क्या होता है कॉस, दोनों एक दूसरे का उल्टा है, तो इसका वैल्यू आप उल्टा कर दीजिए, ठीक है। तो ट्वेल्व बाई थर्टीन डायरेक्ट हो जाएगा, लेकिन आपको डायरेक्ट नहीं करना है तो आप यहाँ पे फार्मूला लिख सकते हैं, क्या हो जाएगा बी बाई एच, यहाँ पे देखिए बी कितना है ट्वेल्व बाई थर्टीन, आखिर बात वही हुआ, इसको उल्टा कर देते तभी भी आपको इतना ही आंसर आता। तो ये भी हो गया। आप टेन निकालते हैं, tan theta is equal to होता है पी बाई बी, पी आपको दिया हुआ है फाइव और बी आपको दिया हुआ है ट्वेल्व, ठीक है। अब निकालते हैं हम लोग क्या निकालें, कॉट निकाल लेते हैं। कॉट थीटा होता है पी बाई बी, या फिर इसका उल्टा कर दें तो ट्वेल्व बाई फाइव। अब आपको बस एक और वैल्यू निकालना जो है कॉसेक थीटा, यहाँ पे थीटा आएगा, ठीक है। कॉसेक थीटा हो जाएगा आपका साइन का उल्टा यानी एच बाई पी, तो हो जाएगा आपका थर्टीन बाई फाइव। तो बस आपको यही फाइव निकालना था, क्योंकि एक तो आपको दिया ही हुआ है सेक, तो यही आपको फाइव निकालना था। तो आज के लिए मैं इतना ही रहने देता हूँ, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा बन गया है, तो आज के लिए फाइव ही क्वेश्चन रहने देता हूँ। अगले क्वेश्चन अगले वीडियो में इसका अगला मैं जो पाँच बचा है, पाँच या छः जितना भी बचा है उसको डिस्कस करा दूंगा, ठीक है, उसको सॉल्व करवा दूंगा। उसके बाद हम लोग चलेंगे 8.2 पे, ठीक है। तो ऐसे ही आप मेरे चैनल पर बने रहिए, आप नए हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि आप मेरे जो, जो भी नए वीडियो मैं अपलोड करूँगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो thank you so much for watching this video.